जब हम ऐसी जगह रहते हैं जहाँ हमारे पास जगह की कमी हो, जैसे शहरों में, फ्लैटों वगैरह में, और हमें पौधों का शौक़ हो, ऐसे में अगर हमें ये ना पता हो कि छोटे गमलों में कौन-कौन से पौधे लगते हैं, तो जगह कम होने की वजह से और हमें पता ना होने की वजह से सिर्फ हम कम ही प्लांट लगा पाते हैं और इस तरीके से हमारा गार्डनिंग का शौक़ अधूरा ही रह जाता है। तो बहुत सारे प्लांट्स हैं जो छोटे-छोटे पॉट में इजीली लग जाते हैं, लगने के साथ साथ ये लंबे टाइम तक उसमें चल जाते हैं, यानी कि तीन चार साल तक भी कुछ प्लांट ऐसे हैं जो छोटे-छोटे पॉट में यानी कि चार से छः इंच के पॉट में इजीली चल जाते हैं। तो इस वीडियो में मैंने बहुत सारे प्लांट शेयर करे हैं, मोस्टली मैंने ऐसे प्लांट शेयर करे हैं जो कि बहुत ही हार्डी हैं और सारे के सारे परमानेंट हैं, एक बार लाने के बाद सालों साल बने रहेंगे और इनकी केयर भी नहीं करनी पड़ेगी। और सभी मैंने सस्ते प्लांट रखे हैं, एक दो प्लांट है जो थोड़े से ऊपर हैं, नहीं तो मोस्टली तीस चालीस रुपए में आपको इजीली मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो।
तो
इस लिस्ट में फर्स्ट प्लांट है हमारा पुदीने का प्लांट। आप सभी जानते हैं कि गर्मियों में पुदीने के प्लांट की कितनी ज़्यादा ज़रूरत होती है, हम सभी इसका किचन में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं। और साथ ही में ये देखिए कितनी ज़्यादा ग्रीनरी ऐड करता है और इस गर्मी में ये हमारी आंखों को ठंडक का एहसास देता है। ये छः इंच का पॉट है और इस पॉट में देखिए ये कितने अच्छे से चल रहा है। आप इसको छोटी-छोटी बोतल में और जो ये हैंगिंग बास्केट वगैरह होती है उनमें लगा करके हैंग कर सकते हैं, क्योंकि ये एक ऐसा प्लांट है जो कि थोड़ा सा बेल के रूप में बढ़ता है, यानी कि वाइन के रूप में। तो ये छोटे-छोटे पॉट में इजीली ग्रो हो जाता है और साथ ही में इसको कटिंग से लगाना बहुत आसान होता है। तो आपको करना ये है कि दो तीन घंटे की ही इसको सनलाइट दें, मॉर्निंग या इवनिंग की, और इसका जो सॉइल है उसमें हमेशा पानी बना रहना चाहिए। पानी सूखने के बाद क्या होता है, ये पुदीना सूख भी जाता है, तो थोड़ा सा बस इतना केयर करनी होती है। प्राइस की बात करें तो नर्सरी पर ये आपको इजीली बीस तीस रुपये में मिल जाएगा, तो इसको आप अभी मानसून में ऐड कर सकते हैं, ये सालों साल चलता रहता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्लांट है हमारा जेड प्लांट। आप सभी जानते हैं कि जेड प्लांट इस टाइम ट्रेंड में बहुत ज़्यादा है, क्योंकि इस प्लांट को लकी माना जाता है और साथ ही में गिफ्ट वगैरह में भी आजकल इस प्लांट का यूज़ करा जाता है। ये नर्सरी पर काफ़ी महंगा मिलता है और यहाँ पे जितने भी प्लांट हैं मेरे देखिए आप देख सकते हैं सभी मोस्टली चार से छः इंच के पॉट में लगे हैं। जो बहुत ज़्यादा बड़े हैं वो सिर्फ आठ इंच के पॉट में लगे हुए हैं। और ये देखिए मग था एक जो कि सिर्फ छः इंच का है और पीछे जो बड़ा वाला प्लांट है वो सिर्फ आठ इंच के पॉट में लगा हुआ है। और यहाँ आगे जो छोटे छोटे से प्लांट है ये मतलब ये भी काफ़ी बड़े हो चुके हैं, ये छः इंच का है और कुछ यहाँ पे चार इंच के पॉट में लगे हुए हैं। तो कहने का मतलब जेड प्लांट भी काफ़ी लंबे टाइम तक छोटे छोटे पॉट में चल जाता है। इसको आप तीन चार घंटे की सनलाइट दें और पानी का ध्यान रखेंगे तो कभी ख़राब नहीं होगा और कटिंग से लगाना बहुत आसान होता है। और देख सकते हैं कि इस गर्मी में कितना अच्छा लगता है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट प्लांट है हमारा इंग्लिश आईवी और ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। देखिए इसकी जो वेरीगेटेड लीव्स हैं देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। पॉट आपके सामने जो है ये सिर्फ पाँच इंच का पॉट है और देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। ये एक वाइनुमा प्लांट है जो कि बेल के रूप में बढ़ता है। जितने भी हमारे बेल वाले प्लांट होते हैं जैसे कि हमारा मनी प्लांट हो गया और हमारा इंग्लिश आईवी हो गया और टेंगल हाइट हो गया, ये सभी छोटे छोटे पॉट में इजली लग जाते हैं। आप इनको हैंगिंग बास्केट वगैरह में भी लगा सकते हैं और छोटी छोटी बोतल वगैरह में भी लगा सकते हैं। इसको भी कटिंग से प्रोपोगेट करना काफ़ी आसान होता है। ये थोड़ा सा नर्सरी पर आपको कॉस्टली मिलेगा 80 से 150 के बीच में, तो आप इसको भी, भी मानसून में ऐड कर सकते हैं, पर ज़्यादा पानी से इसको बचाना है। बारिश के पानी में आपको इसको नहीं रखना है, वरना लीव्स गल जाएँगी। ऐसी जगह रखें जहाँ मॉर्निंग की एक आधे घंटे की सनलाइट मिल जाए, तो ये काफ़ी अच्छा ग्रो करता है और ज़्यादा ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। उसके बाद नेक्स्ट प्लांट है हमारा स्पाइडर प्लांट। देख सकते हैं कितना खूबसूरत होता है ये। इसमें भी दो वैरायटी आती है। ये इसकी वेरीगेटेड वैरायटी है, जैसे कि आप देख रहे हैं ग्रीन लीव्स है बीच में से और किनारे किनारे से वाइट है। और एक ऐसा आता है जिसमें पूरी तरीके से इसकी जो लीव्स होती हैं स्पाइडर प्लांट की, वो ग्रीन होती हैं। देखिए ये छोटे छोटे से इस तरीके से मिट्टी के ये जो कप से हैं इसमें लगा हुआ है और काफ़ी लंबे टाइम तक ये इसी में चल रहे हैं। तो ये इजली चार से छः इंच के पॉट में लगभग डेढ़ दो साल तक, इवन उससे ज़्यादा भी आसानी से चल जाते हैं। इनको पानी का ज़्यादा रिक्वायरमेंट नहीं होता, ना ही ज़्यादा सनलाइट का रिक्वायरमेंट होता है। आप इनको इंडोर रखें, पर आउटडोर भी रख सकते हैं जहाँ सिर्फ इनको कम सनलाइट मिले, यानी कि मॉर्निंग या इवनिंग की, तो काफ़ी अच्छे चल जाते हैं। अगर आपने इसमें ज़्यादा पानी डाला तो इसकी जो नीचे रूट्स होती हैं वो थोड़ी बल्ब जैसी होती हैं जो कि गल जाती हैं। प्राइस की बात करें तो तीस चालीस रुपये मिल जाता है। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है कैक्टस। कैक्टस की जितनी भी वैरायटी आती है मोस्टली वो छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक चल जाती है। और ये देखिए छोटी छोटी जो बोतल थी वो लगभग चार इंच की है और ये लगभग पाँच इंच का एक पेंट का डिब्बा है, तो देख सकते हैं। और इसको प्रोपेगेट करना भी बहुत आसान होता है। आप इसको जो ये ऊपर छोटे छोटे से बेबी पब निकले हुए हैं इनसे भी प्रोपोगेट कर सकते हैं, साथ ही में इनकी कटिंग भी लगा सकते हैं। धूप में रखेंगे तो इसका कलर कुछ कैक्टस का रेड कलर का हो जाता है, जैसे कि इस पेंट वाले डब्बे में है और जो बोतल में लगा हुआ है वो मैंने छाया में रख रखा था, तो कुछ इस तरीके से ग्रीन कलर निकल के आया है। तो ये प्राइस की बात करें तो नर्सरी से लाई थी, मुझे सिर्फ तीस रुपये का मिला था। तो देख सकते हैं कि तीस रुपये में भी कितनी अच्छी और कितने हेल्थी प्लांट हमें मिल जाते हैं। तो इसके भी ढेरों प्लांट हो गए हैं अब, तो इस तरीके से आप इसको भी ला सकते हैं। और मानसून में आपको ये करना है कि ज़्यादा बारिश के पानी में नहीं रखना है, क्योंकि कैक्टस आप सभी जानते हैं कि ऐसी प्लेसेस पे लगते हैं जहाँ इनको ज़्यादा सनलाइट मिल सके और पानी थोड़ा कम डालना है, वरना ये गल जाते हैं। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है वो है हमारा दूसरा कैक्टस। ये है हमारा पेंसिल कैक्टस। देख सकते हैं कि देखने में ये प्लांट कितना खूबसूरत लगता है। प्राइस की बात करें तो मैं नर्सरी से इसको सिर्फ तीस रुपये में लेके आई थी और बहुत ही हार्डी परमानेंट प्लांट है। इसमें भी आपको पानी का ध्यान रखना है और अगर आपको चाहिए कि अच्छा कलर निकल के आए तो सिर्फ तीन चार घंटे की सनलाइट दें। बहुत ज़्यादा सनलाइट देने पर थोड़ा सा डल कलर हो जाता है। और देखिए ये मैंने सिर्फ तीन चार घंटे की सनलाइट में रख रखे हैं तो कितना अच्छा कलर निकल के आया है। तो ये वाला पॉट देखिए सिर्फ छः इंच का है और जो आगे बोतल रखी हुई है तो आप देख सकते हैं कि सिर्फ चार इंच की है, तो आप इसको वेस्ट मटेरियल में भी आसानी से लगा सकते हैं। और ये भी छोटे छोटे पॉट में बहुत लंबे टाइम तक चल जाता है। कटिंग से लगाना बहुत आसान होता है। जब भी आप इसकी कटिंग लेंगे तो इसमें वाइट कलर का मिल्क निकलता है, उसको कुछ टाइम के लिए रख दें, इसकी कटिंग लगा देंगे उसके बाद तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा।
उसके बाद जो नेक्स्ट प्लांट है वो एक फ्लोरिंग प्लांट है और देखिए ये भी छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक चल जाता है। ये है हमारे यूफोर्बिया मिली और ये प्लांट बहुत ही खूबसूरत ब्लूमिंग करता है और ये पूरे साल इसमें फूल आते रहते हैं, चाहे सर्दी हो, गर्मी हो या फिर बरसात हो। प्राइस की बात करें तो ये इसकी देसी वैरायटी है। देसी वैरायटी आपको 50 से 100 के बीच में इजीली मिल जाएगी और जो हाइब्रिड है वो थोड़ी सी कॉस्टली मिलेगी आपको 80 से 150 के बीच में। और यहाँ पे देखिए जो पीछे मैंने दिखाया था वो छोटे छोटे पॉट में लगा हुआ था और ये वाला देखिए कुछ छः इंच का पॉट है और उसमें भी देखिए कितना बड़ा प्लांट चल रहा है और कटिंग से इसको भी प्रोपोगेट करना काफ़ी आसान होता है। पानी का आपको ध्यान रखना है, ज़्यादा पानी डालेंगे तो इसकी स्टेम नीचे से गल जाएगी और इसको भी आप कटिंग से इजीली लगा सकते हैं। तो इसको ऐड करना ना भूलें मानसून में और थोड़ा सा जब बारिशें हों तो आप इसको ऐसी जगह रखिए जहाँ कम बारिश का पानी मिले तो इसको भी ऐड कर लें आप अभी अपने गार्डन में। और ये भी छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक यानी कि तीन चार साल तक इजीली चल जाता है। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है ये है हमारा अजवाइन का प्लांट, इसे इंग्लिश में मैक्सिकन मिंट कहते हैं। और ये प्लांट मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है क्योंकि देखिए ये किसी सकुलेंट से देखने में कम नहीं लगता। और देखिए साइड में यहाँ पे ये मेरा कैलंचो का प्लांट लगा हुआ था और जैसे कि मैंने आपको दिखाया उसकी कुछ लीव्स बर्न हो गई है और ये पूरे टेरेस पे इस टाइम गर्मियों में भी रखा हुआ है और ग्रीन नेट नहीं है मेरे टेरेस पे तो लीव्स थोड़ी सी डल आपको नज़र आ रही है। पर जैसे इस पर बारिश का पानी एक दो बार पड़ेगा तो इसकी जो लीव्स हैं उनमें आपको साइन नज़र आएगा, यानी कि चमकती हुई। इसकी जो लीव्स होती हैं काफ़ी मखमल जैसी होती हैं टच करने पे। और प्राइस की बात करें तो तीस चालीस रुपये मिल जाएगा। और इसके बाद देखिए नेक्स्ट है एलोवेरा। एलोवेरा को भी आप छोटे छोटे पॉट में लगा सकते हैं, पर यही है कि जितना छोटा पॉट आप इसको देंगे तो बहुत ज़्यादा ग्रोथ नहीं करेगा क्योंकि इसमें बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। तो जब भी इसमें बहुत ज़्यादा बेबी प्लांट निकले तो आप उनको छोटे छोटे पॉट में ट्रांसप्लांट करते रहेंगे तो छोटे से पॉट में भी अच्छी ग्रोथ होती रहेगी। तो देख सकते हैं कि एक ही ये बोतल का टुकड़ा है और इसमें लगभग पाँच से छः बेबी प्लांट निकले हुए हैं और काफ़ी लंबे टाइम तक चल रहा है। प्राइस की बात करें तो इस टाइम आपको एलोवेरा भी नर्सरी पर इजीली मिल जाएँगी तीस चालीस रुपये में। और एक बार लेकर के आएँगे तो कुछ ही टाइम में इसके ढेरों प्लांट आपके पास हो जाएँगे, तो इसको भी ऐड करना ना भूलें। और गार्डनिंग में जो एलोवेरा का प्लांट होता है उसका बहुत ज़्यादा यूज़ होता है। साथ ही में ये एक हर्बल प्लांट है जिसका हम स्किन में और बालों के लिए यूज़ करते हैं, तो इसको भी आप ऐड करें अपने गार्डन में। देखिए दोनों छोटे छोटे बोतल के टुकड़े में टुकड़े में लगे हुए हैं और साइड से बेबी प्लांट निकल रहे हैं दोनों में ही। उसके बाद देखिए नेक्स्ट है हमारा रियो का प्लांट और ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। इसमें भी दो वैरायटी आती हैं। ये इसकी देखिए नॉर्मल वैरायटी है, इसमें एक वैरायटी ऐसी आती है जिसमें तीन कलर होते हैं, तो देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती है। और ये छः इंच का पॉट है, इसको भी आप हैंगिंग बास्केट में लगा सकते हैं और ये हैंगिंग बास्केट में या छोटी छोटी बोतल में लगा हुआ काफ़ी खूबसूरत लगता है। इसमें साइड से बेबी पब निकलते रहते हैं, आपको जस्ट उनको सेपरेट करके एक नया सोल मिक्सचर देना होता है और इस तरीके से आपके पास एक और प्लांट तैयार हो जाता है। और ये इस तरीके से चार से छः इंच के पॉट में लंबे लंबे टाइम तक चल जाते हैं, यानी कि कई सालों तक। और ये जिस भी पॉट में या बोतल वगैरह में लगाएंगे आप उसको कवर कर लेता है कुछ ही टाइम में। प्राइस की बात करें तो तीस चालीस रुपये में मिल जाता है, तो इसको भी ऐड करना ना भूलें। ज़्यादा पानी नहीं डालना है और कम सनलाइट का रिक्वायरमेंट होता है इसको भी, तो इसको भी ऐड कर लें आप अभी गार्डन में। और इस तरीके से आपको कम टाइम में बहुत सारे प्लांट मिल जाएंगे। देख सकते हैं आप नीचे से कितने सारे बेबी प्लांट निकल रहे हैं।
तो इसको भी ऐड करें। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है हमारा, वह है मदर ऑफ़ थाउज़ेंड। देख सकते हैं, ये प्लांट भी देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है और छोटे छोटे पॉट में इजीली लग जाता है। ये नर्सरी का जो पॉली बैग होता है, उसी में लगा हुआ है और ये दो प्लांट लगे हुए हैं और हाइट की बात करें तो शायद दस इंच से भी बहुत ज़्यादा है इस प्लांट की जो हाइट। इसमें जो प्लांट है छोटे छोटे से बेबी प्लांट निकलते रहते हैं। मैंने आपको कई वीडियो में शेयर करा है कि इसके लगभग 500 से भी ज़्यादा मेरे पास प्लांट हो गए हैं। तो इसको भी ऐड करें और पानी का ध्यान रखना है, ज़्यादा पानी नहीं डालना है। प्राइस की बात करें तो तीस चालीस रुपये में ईजिली मिल जाएगा और ज़्यादा सनलाइट में ना रखें, दो तीन घंटे की सनलाइट रखेंगे तो इस तरीके से कुछ ग्रीन कलर निकल के आएगा जो कि देखने में काफ़ी खूबसूरत लगता है। और पीछे भी आप देख सकते हैं काफ़ी सारे मदर ऑफ़ थाउज़ेंड रखे हुए हैं। तो ये भी छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक चल जाता है। उसके बाद देखिए जो नेक्स्ट प्लांट है हमारा मनी प्लांट। मनी प्लांट देखिए यहाँ छोटी सी बोतल में लगा हुआ है और कुछ मेरे हैंगिंग बास्केट में भी लगे हुए हैं। आप इसको हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं क्योंकि ये एक वाइन नुमा प्लांट है जो कि बेल के रूप में बढ़ता है और छोटे छोटे पॉट में ये भी बहुत ईजिली चल जाता है। तो जितने भी हमारे बेल वाले प्लांट होते हैं उनको हम छोटे छोटे पॉट में आसानी से लगा सकते हैं। इस प्लांट को भी आप इंडोर रख सकते हैं, यानी कि घर के अंदर। पर अगर आपको चाहिए कि इस प्लांट में अच्छी ग्रोथ और अच्छा कलर निकल के आए तो आप ऐसी जगह रखें जहाँ मॉर्निंग या इवनिंग की आधे एक घंटे की सनलाइट मिल जाए तो काफ़ी अच्छा कलर निकल के आता है। पानी का ध्यान रखें, बहुत ज़्यादा पानी डालेंगे तो इस टाइम गल जाएगी, कम पानी भी नहीं डालना है, मॉइस्चर बना के रखना है आपको। उसके बाद देखिए नेक्स्ट डेविल्स बैकबोन, ये भी छोटे छोटे पॉट में आसानी से चल जाता है। तो यहाँ पे मैंने वो प्लांट दिखाया है, इसमें अभी कम ग्रोथ हुई है और कुछ प्लांट जो मेरे ऊपर रखे हुए हैं उनमें बहुत अच्छी ग्रोथ हो रखी है। तो ये नीचे रखा हुआ था वो प्लांट मैं आपको दिखा रही हूँ। तो इसमें भी काफ़ी अच्छी ग्रोथ हो रखी है और देखिए छोटे छोटे पॉट में ये भी चल जाता है। ये वेरीगेटेड वैरायटी है हमारे डेविल्स बैकबोन की, ये देखने में काफ़ी खूबसूरत लगती हैं। और उसके बाद देखिए आप पत्थर चट्टा को भी ऐड कर सकते हैं और ये भी छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक चल जाता है क्योंकि इसको भी पानी का कम रिक्वायरमेंट होता है और सनलाइट का भी। प्राइस की बात करें तो ये भी आपको बीस तीस रुपये में मिल जाएगा। तो इस तरह से ये कुछ प्लांट हैं जिनको आप अभी ऐड कर सकते हैं और ये छोटे छोटे पॉट में लंबे टाइम तक चल जाते हैं। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और ये आपके लिए यूज़फुल साबित होगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखिएगा, हार्डवर्क करते रहिएगा to achieve your goal. Bye.